नमस्कार आपदीक्रे न्यूस फोर्डेशन और मैं हूँ सान्थवना आपके साथ ये चुप्पी कुछ कहती है और इस चुप्पी के पीछे की राज बड़े ही कह रहे हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं प्रदेश के मुक्षे मंत्री नितीश कुमार की जिनकी चुप्पी को कोई समझ नहीं पाया है ना ही उनकी चाल को कोई भाप सका है अब जब वो महागजबंधन की सरकार में है और लालू परिवार पर इतनी बड़ी गाज गिर चुकी है तो नितीश कुमार ने चुप्पी साथ ली है ऑर जएजि के नेताओं के तरफ से लगातार बिहार सरकार पर दबाव बनाया जा रहा है यह अपील की जा रही है इस बात की कि से राज्य सरकार से अनुमती नहीं मिल जाए अर्जेजी के नेताओं के द्वारा की गई इस अपील पर भी नितीश कुमार पूरी तरीके से चुप है और उनका मौन बहुत बड़ा संकेत भी दे रहा है वही दूसरी तरफ राहुल गांदी की सदस्ता समाप्त हो चुकी है औ यहां तक कि जद्यू के रास्ट्रे देक्ष समूंगे सांसद ललन सिंग भी पूरे मामले को लेकर मुखर है लेकिन नितीश कुमार कोई सुध लेने को तयार ही नहीं है आकरकार उनकी चुपी क्या कुछ बया कर रही है और उनकी चुपी के पीछे का राज क्या हो सकता है उनके दिमाग में ऐसी कौन सी बात चल रही है जिस पर वो मौन रहने को पूरी तरीके से मजबूर है या यूँ कहें खुद को मौन उन्होंने रखा है ताकि आने वाले दिनों की सियासी चाल को वो पूरी तरीके से पलट सके जानते हैं दरसल किसी मामले में दोश सिद्व होने पर सांसुद और विधान मंडल के सदसिता से आयोग्यता में कुछित प्रकिरिया का पालिन किया जाना चाहिए निर्वाचन आयोग से कदी सूशना होनी चाहिए जिस पर लोकसभा देक्ष को रास्ट्रपती की मन्जूरी लेने के बाद कारी करना चाहिए जाहिर है इसमें थोड़ा समय लगता है राउल गांदी के मामली में हाला कि आदालत के आदीश के 24 घंटे से भी कम समय में लोकसभा की सदसिता से आयोग्यों घोशित का आदीश दिया गया इस हरबड़ी से पता चलता है कि कींद्र की सरकाने प्रक राजपा का हिसाब कर दिया चाहेगा उपरुक्त बयान जद्यूनेता ललन सिंग के हैं सियासी जानकार बताते हैं कि हाल के दिनों में कई सियासी मसलों पर ललन सिंग मुखर रहते हैं नितीश कुमार चुपी साथ लेते हैं इस वज़े से सियासी गल्यारों ने नितीश राजुरतिक चुप्पी वाली शैली को लेकर चर्चा शुरू की जाती है राहुल गांदी मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ है आखेर नितीश के चुप रहने का राज क्या है वो भी तब जब नितीश कुमार विपक्षी एक्ता की कवायद में लगे हुए है गौर तलब है कि सियासी जानकारों की माने तो नितीश कुमार के चुपी कई राजुरतिक अठकलों को हवा दे रही है जब राहुल के समर्थन में अधिकांच विपक्ष सामने आ गया उसके बाद में नितीश कुमार असमुद्दे पर चुपी साधे हुए है नितीश कुमार के चुपी पेजविदा सवालों को जन्म दे रही है जब राहुल गांदी की सजा का ऐलान हुआ उस वक्त नितीश कुमार बिहार विदान सबा में मौजूद थे उन्होंने अपनी कोई प्रतिकरिया नहीं दी जदियू ने राहुल के समर्थर में हुए प्रदर्शन से खुद को किनारी कर लिया इस प्रदर्शन में आरजेजी भागपा हिंदुस्तानी आवा मोचा शामिल हुए इंदलों ने प्रदर्शन के अलावा कींद्र सरकार पर निशाना भी साधा उस दोरां जदियू की ओर से बिलकुल ठंटी प्रतिकरिया रही इस मुद्दे पर निटीश ने के करीबी विजे चौधरी ने कहा कि सजा सुनाने का मामला शौकानी वाला था हाला कि विजे चौधरी ने इसके बाद कुछ भी नहीं बोला बरहाल सियासी जानकार मानते हैं कि निटीश कुमार की चुफ़पी काफी रह सिमय है जानकारों की माने तो जिसके साथ उन्होंने बिहार में महगट बंधन किया वो परिवार E.T. और C.B.I. के फेरे में फसा हुआ है जिसके बाद उन्होंने विपक्षी एकता की कवायद सोची उसे सजा हो गया निटीश मार दोरी खुशी के दोर से गुजर रहे हैं यदि वे विपक्ष को एक करनी निकलते हैं तो उनके रास्ते का काटा ब्राहुल नहीं बनेंगे उदर तिजस्पी आदव और लालू परिवार में कोई जेल जाता है उसके बाद निटीश को अपने सियासी फैसले लेने में दिक्कत ना हो इसे लिए चुप है जानकारों का मानना है कि बीजेपी हर हमला करने से कत्रा रहे निटीश पर एक बर फिर सियासी उलट फेर कर सकते हैं निटीश की चुपी को लेकर तिजस्पी आदव भी हैरान बताया जाते हैं सियासी जानकारों के मुताबिक नितीश कुमार लालू परिवार पर हो रही कारवाई पर बहुत मुखर होकर नहीं बोल रही इसके लिए भी ललन सिंग को लगाया है नितीश कुमार को पता है कि ब्रस्टा चार पर जीरो टॉलरेंस की उनकी बात का मजा कुड़ाया जा रहा है वो हाल के दिनों में मागट बंदन के आरजेटी कोटे के नेताओं ने जो इस तरह से नितीश पर हमला बोला उससे नितीश कुमार आहत है अब देखनी वाली बात यहोगी कि नितीश कुमार की अगली चाल क्या होती है और ये चाल किस तरीके से जनता से लेकर सियासत को हिला कर रख देती है फिलाव के लिए इस कबर में इतना ही नमस्कार